दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 21 अप्रैल की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। आज का हमारा रिवीजन क्वेश्चन है, हाल ही में किसे टाइम मैगजीन की दुनिया के 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की लिस्ट में शामिल किया गया है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। इसका सही उत्तर कल की वीडियो में बता चुके हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस कब मनाया जाता है? देखिए, पहले क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा 21 अप्रैल को, यानी कि C is the right answer. दूसरा क्वेश्चन है, भारत और दक्षिण एशिया कैटेगरी में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा कर्मचारी का पुरस्कार किसने जीता? दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों हैदराबाद ने, यानी कि B is the right answer. तीसरा क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूएन में फिलिस्तीन को पूर्ण सदस्यता देने के प्रस्ताव पर किस देश ने वीटो लगा दिया? तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों अमेरिका ने, यानी कि A is the right answer. Question number four है, तेरहवां यूरोपियन गर्ल्स मैथमेटिकल ओलंपियाड 2024 कहाँ आयोजित हुआ? क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर रहेगा जॉर्जिया में, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा। पांचवा क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ ने वित्तीय वर्ष 2024-25 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर का अनुमान कितना लगाया? पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा 6.8%, यानी कि C is the right answer. आप लोग किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF को ले सकते हैं मात्र एक सौ सत्तर रुपये में। इस PDF के अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिलते हैं, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए। आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। छठा क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश के सेना प्रमुखों ने हाईटेक आईटी लैब का उद्घाटन किया?
छठे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा उज्बेकिस्तान, यानी कि B is the right answer. सातवां क्वेश्चन है, सुप्रियो चक्रवर्ती बनाम union of India case L G B T Q plus समुदाय हेतु के लिए केंद्र सरकार द्वारा किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया गया? सातवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा राजीव गौबा के, यानी कि A is the right answer. आठवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के सैन्य प्रमुख फ्रांसिस ओमोडी ओगोला की हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मृत्यु हो गई? आठवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों केन्या के, यानी कि B is the right answer. Question number nine है, छः साल की उम्र में गिनीज बुक रिकॉर्ड बनाने वाली तक्सवी वघानी किस खेल से संबंधित है? नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों <clears throat> स्केटिंग से, यानी कि B is the right answer. Question number दस है, एनएसजी यानी कि नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करना अपने सभी दोस्तों के साथ में। और मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, ये वीडियो सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। सुबह साढ़े छः बजे only top study YouTube channel पर आती है ये वीडियो, इसको ज़रूर देख लिया करें। दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा नलीन प्रभाव, सॉरी प्रभात, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा। ग्यारहवा क्वेश्चन है, हाल ही में किस केंद्र शासित प्रदेश में खुबानी खिलना महोत्सव 2024 शुरू हुआ? ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा लद्दाख, यानी कि C is the right answer. Question number बारह है, चर्चा में रही राजस्थान की सिंदेसर खुर्द खदान किस खनिज से संबंधित है? बारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा चांदी, यानी कि A is the right answer. Question number thirteen है, हाल ही में किसे ऊर्जा में उत्कृष्ट योगदान के लिए सम्मानित किया गया है?
थर्टीन क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों कौशिक राजशेखर को, यानी कि C is the right answer. हाल ही में इंटेल ने किसे भारत क्षेत्र प्रमुख के रूप में घोषित किया है? इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर रहेगा संतोष विश्वनाथ को, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, हाल ही में किसे मेलकम आदिशेषिया पुरस्कार प्रदान किया जाएगा? तो यहाँ पर पंद्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों उत्साह पटनायक को, यानी कि C is the right answer. सोलहवां क्वेश्चन है, हाल ही में ए एफ एम एस और किस आई आई टी ने सैनिकों की स्वास्थ्य समस्याओं के समाधान के लिए समझौता किया है? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का सही उत्तर रहेगा आईआईटी कानपुर, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। सत्रहवां क्वेश्चन है, हाल ही में रमन सुब्बाराव का निधन हुआ, वे कौन थे? ये क्रिकेटर थे, यानी कि ए यहाँ पर सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एटीन है, हाल ही में संपत्ति के आधार पर एशिया प्रशांत में शीर्ष पचास ऋणदाताओं में कितने भारतीय बैंक शामिल हैं? तो अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों तीन, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। State Bank of India, H D F C bank और आई सी आई सी आई बैंक। उन्नीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में किसने आगामी खिलाड़ी के लिए हॉकी इंडिया का एसंतुआ लाकड़ा पुरस्कार जीता है? तो उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दीपिका सोरेंग ने, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा। बीसवां क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट ने जलवायु परिवर्तन के प्रतिकूल प्रभावों के खिलाफ अधिकार को शामिल करने के लिए संविधान के किस अनुच्छेद के दायरे का विस्तार किया?
सही आंसर रहेगा अनुच्छेद 14 और अनुच्छेद 21 का, यानी कि इक्कीसवें सॉरी बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ए और बी दोनों। तो सबसे पहले तो आप लोग बताइएगा कि 20 करंट अफेयर में से आप लोगों ने कितने सही किए हैं। आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, हाल ही में अयोध्या में श्री राम सूर्य तिलक कार्यक्रम में किस भारतीय संस्था ने अहम भूमिका निभाई है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। इसका सही उत्तर मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, भारत में लाइसेंस प्राप्त करने की आयु क्या है? पाँच सेकंड का समय मिलता है, जल्दी से आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए। इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा अट्ठारह वर्ष, यानी कि B is the right answer. देखिए कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था और जिसका राइट आंसर है Indonesia. Only top study app download नहीं की है तो Download करिए और फाइव स्टार की रेटिंग भी जरूर करिएगा। प्यारे दोस्तों, मास्टर PDF नहीं ली है तो मात्र एक सौ सत्तर रुपये में आप लोग ये सारे सब्जेक्ट की मास्टर PDF को प्राप्त कर सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर करिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। बेल आइकन को ऑन रखना ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।